आजमगर में पुलिस अधीक्षक हेम्राजमीना की अध्यक्षता में यातायात माह नवंबर दो हजार चौबीस का शुभारंब किया गया है इस अभियान का उद्देश्य सड़क सुरक्षा को लेकर लोगों में जागरुकता फैलाना है आजमगर में यातायात माह के अवसर पर पुलिस अधीक्षक हेम्राजमीना के नित्रित्व में सड़क सुरक्षा के पांच मुख्य स्तंब, शिक्षा, प्रवर्तन, इंजीनियरिंग, अपातकालीन देखभाल और पर्यावरन पर विशेश ध्यान दिया जा रहा है इस दोरान, स्कूलों में छात्रों के लिए निबंद, चित्रकला और नुककर नातकों का आयोजन किया जाएगा ताकि भविश्य के वाहन चालकों में यातायात नियमों के प्रती जागरूकता बढ़ाई जा सके साथ ही, तेजगती, गलत दिशा में वाहन चलाना और मोबाईल के दुरुपयोग जैसे नियम उलंगनों पर सक्ती से कारवाई की जाएगी इंजीनियरिंग सुधार के तहद हाईवे और एक्सप्रस्वे पर ब्लाक स्पॉर्ट चिनहित किये जा रहे हैं, अवेध कट्स बंद कराए जाएंगे और संके तक लगाए जाएंगे अपातकालीन देखभाल के तहद फर्स्टेड ट्रेनिंग के माध्यम से आमजन को दुर घटनाओं के दौरान त्वरित सहायता देने के लिए प्रशिक्षित किया जाएगा प्रदूशन फैलाने वाले मौडिफाइड साइलेंसर और अन्य उपकरनों के खिलाफ भी सक्त कदम उठाए जाएंगे यातायात माह के शुभारंब पर पुलिस अधीक्षक ने जागरूकता रैली को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया देखिए आज आज आप सभी को जान करी कि पूरे प्रदेश में नॉम्बर माह है उसका हम लोग यातायत माह करूप में मनाते हैं आज से दो तरे के कारिकरम एक इनफॉर्समेंट के कारिकरम और दूसरे अवैरनेस के जो कारिकरम है वो जिला पुलिस के दौरा और यातायत पुलिस के दौरा किया जाएंगे जिसमें है लोगों को ट्रैफिक नीममों के बारे में जयनकरी दे जाएगी साथी साथ जो लोग लगातार ट्रैफिक नीममों का उलंगन कर रहे हैं उनके खिलाप में enforcement की जो कारवाई करते हूं, के खिलाप चैला आन और इनकी जो कारवाईयां हैं ये किये केने का सासनिस्ता से चला जा रहा है और जो कि जन्पद में आज इसका हम लोगों ने सोवारम किया है